नमस्कार दोस्तों, Bihar board class twelfth Hindi Digant सौ मार्क्स जो 2022 में एग्ज़ाम देंगे ट्वेल्थ का या फिर टेंथ का, दोनों के लिए हिंदी व्याकरण समान होते हैं। बस टेंथ का अलग लेवल का क्वेश्चन होगा, ट्वेल्थ का अलग लेवल का क्वेश्चन होगा। तो ये दोनों क्लास के स्टूडेंट के लिए हैं, टेंथ के लिए भी है और ट्वेल्थ के लिए भी है। ठीक है, तो सौ मार्क्स का हिंदी पूछा जाता है और आप में आपको उसमें जो हिंदी व्याकरण बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। vilom Shabd जो कि सबसे इजी माना जाता है, बच्चे से हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको रटे हुए हैं कि इसका vilom Shabd, किस शब्द का vilom Shabd क्या होगा। ठीक है, तो हम vilom Shabd को देखने वाले हैं। जो भी vilom Shabd हार्ड मतलब कठिन लगता है उसे हम याद कर लेंगे। ठीक है, और जो आसानी से याद है उसको एक बार रिवाइज कर लेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन से। जैसे अब क्वेश्चन है अनुराग, अनुराग का विलोम क्या होगा, ये क्वेश्चन है आपका। अनुराग का विलोम क्या होगा ये आपको बताना है। तो बताइए अनुराग का विलोम क्या होगा। ऑप्शन में आपको दे दिया राग, जैसे आपसे पूछा राग है, विराग है, वैराग्य है, प्रेम है। तो अनुराग का आप क्या याद किए हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुराग का विराग, इसका सही उत्तर हो जाएगा विराग। ठीक है, दूसरा नंबर देखिए, दूसरा नंबर है अर्थ। अर्थ का क्या हो जाएगा, अर्थ, अर्थ का क्या हो जाएगा। ऑप्शन सुनिए, अक्षा, आदि, उदय, इति। अच्छा, आदि, उदय, इति। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो अर्थ का क्या होता है, इति, इति। तो ये आप याद कर लीजिए दूसरा नंबर। तीसरा देखते हैं कृष्ण। कृष्ण का vilom Shabd क्या होगा, कृष्ण का vilom Shabd क्या होगा। ऑप्शन सुन लीजिए, काला, सफेद, शुक्ल, उजला। काला, सफेद, शुक्ल, उजला। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा शुक्ल हो जाएगा, क्योंकि कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष होता है। कृष्ण मतलब काला होता है, लेकिन हमें शब्द को देखना है, उसके पर्यायवाची को नहीं देखना है कि कृष्ण मतलब काला होता है तो हम डायरेक्ट उजला लगा देंगे, नहीं, जो शब्द है उसी के अनुरूप हमें दूसरा शब्द देना है vilom Shabd में, ये आपको याद रखना है। ठीक है, तो अब देखिए मान लीजिए कि हम यहाँ पे चौथा क्वेश्चन और ले लेते हैं। अस्थावर का विलोम क्या है? जैसे आपसे पूछा अस्थावर, अस्थावर, अस्थावर का विलोम क्या होगा ये बताइए। अस्थावर का विलोम क्या होगा? स्थिर, जंगम, सरल, बड़ा। स्थिर, जंगम, सरल, बड़ा। तो इसका अस्थावर का जो vilom Shabd होता है वो होता है जंगम। क्या होता है? जंगम। तो अस्थावर का क्या होगा? जंगम। ये याद कर लीजिए। पांचवा नंबर है नर। नर का vilom Shabd क्या होगा? नर का vilom Shabd बताना है। ऑप्शन है पुरुष, व्यक्ति, धनी, नारी। तो नर तो पुरुष होता है, लेकिन हमें जो शब्द है उसी के अनुरूप हमें उसका उत्तर देना है, पर्यायवाची को नहीं देखना है इसका, ठीक है। तो नर का होगा नारी। अगर यहाँ पे नर का ऑप्शन में दिया रहता, चार ऑप्शन में दिया रहता, चार ऑप्शन में न, ना, नारी, महिला, पुरुष और कुछ भी और व्यक्ति दिया रहता, तो आप पुरुष को नहीं, मतलब कि महिला को नहीं लगाते, नारी को ही लगाते, या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। उसी के अनुरूप बनेगा vilom Shabd, ये आपको याद रखना है, ठीक है। छठा नंबर देखते हैं, स्तुति का विलोम क्या होगा? अगर हम पूछ बोले स्तुति, स्तुति जो है इसका विलोम क्या होगा आपको ये बताना है। स्तुति, तो स्तुति का क्या होगा? ऑप्शन सुन लीजिए, निंदा, शिकायत, घृणा, द्वेष। निंदा, शिकायत, घृणा, द्वेष। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा निंदा। क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? निंदा। तो स्तुति का होता है निंदा। सातवां नंबर देखते हैं, सात, सातवां नंबर, संध्या का विलोम क्या है? तो संध्या, मान लीजिए कि जो संध्या है उसका विलोम क्या हो जाएगा? ऑप्शन सुन लीजिए, प्रात, प्रातः, निशा, रात्रि। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो संध्या का सही उत्तर हो जाएगा प्रातः। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रातः, ठीक है। दिन रहता तो हम रात देते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से सुबह का शाम देते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, संध्या है तो हम प्रातः दिए। आठवां नंबर देखते हैं हम, आठवां नंबर देखते हैं तलवार। तलवार का vilom Shabd क्या होगा? तलवार का vilom Shabd क्या होगा? चंद्र, सायक, तुंग, प्रभा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सायक।
तलवार का क्या हो जाएगा? सायक। इसका सही उत्तर हो जाएगा तलवार का सायक। तो तलवार का हो जाएगा सायक, ये भी याद रख लीजिए आप, ठीक है। देखिए जब हम 20 कम से कम 50 vilom Shabd लेंगे तो उसमें से कम से कम आपको 30, कम से कम आपको पंद्रह, पंद्रह आपको ऐसे objective question पकड़ाएंगे vilom Shabd का जो आपको आता ही नहीं होगा, यकीन मानिए। जैसे अथ है, आप याद किए होंगे लेकिन आप उसको भूल गए होंगे, तो अथ का इति होता है। अस्थावर, ये आप आपके लिए नया है तो इसको याद कर लीजिए, अस्थावर का जंगम, ठीक है। तलवार, तलवार का तो पता है लेकिन तलवार का सायक होता है। तो कम से कम 50 में 15 को क्वेश्चन हार्ड होता ही है। नौवां देखिए, आस्तिक का vilom Shabd क्या होगा? अगर आपसे पूछा आस्तिक, तो आस्तिक का क्या होगा? इसको आसानी से आप क्या लगा सकते हैं? ऑप्शन सुन लेते हैं, अमानुष, नास्तिक, शैतान, इनमें से कोई नहीं। तो हम आस्तिक का क्या लगा सकते हैं? नास्तिक लगाएंगे, इसका नास्तिक। आलसी का विलोम क्या होगा? आलसी, मान लीजिए हम पूछ बोले आपसे क्या कि आलसी, अगर बोले कि आलसी का vilom Shabd क्या होगा तो आलसी का क्या हो जाएगा? ऑप्शन सुन लेते हैं, तेजस्वी, विनम्र, परिश्रमी, उद्यमी। तेजस्वी, विनम्र, परिश्रमी, उद्यमी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उद्यमी। उद्यमी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ग्यारहवां नंबर देखते हैं, कायर का विलोम क्या होगा? अगर आपसे पूछा क्या कि जो कायर हैं, कायर का विलोम क्या होगा, आपको बताना है। ऑप्शन सुनते हैं, बहादुर, शक्तिशाली, पहलवान, अरवरिया। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? कायर का क्या हो जाएगा? बहादुर। कायर का बहादुर। बारहवां देखते हैं, पुरुष। पुरुष का क्या हो जाएगा? ऑप्शन सुन लेते हैं, स्त्री, नारी, महिला, वनिता। तो यहाँ पे पुरुष का स्त्री होगा, ये याद रखना है। देखिए इस पांचवें क्वेश्चन को और बारहवें क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे आपको क्या है, नारी, नर है तो नर का नारी है, पुरुष का स्त्री है, ठीक है। आपको ऑप्शन सिर्फ सुनना है और सुनकर उसे जवाब देना है, ठीक है। तो रात का क्या हो जाएगा? आपके अंदर से आवाज़ आती होगी कि रात का दिन होगा, तो सही उत्तर है रात का दिन है। इसमें ऑप्शन देखते हैं, ठीक है। ऑप्शन हम क्या क्या हो सकता है रात के विलोम के लिए, क्या क्या ऑप्शन हो सकता है? रात का विलोम दिया है सुबह, दिन, सवेरा, दोपहर। तो सुबह तो हो नहीं सकता है, क्योंकि सुबह का शाम होता है, दिन होगा क्योंकि दिन का रात होता है, सवेरा नहीं हो सकता है, दोपहर नहीं हो सकता है, ठीक है। तो उसी अनुरूप में आपको क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। एक और क्वेश्चन, मतलब अभी और क्वेश्चन है इसमें, चौदहवां नंबर देखते हैं। सुमति का विलोम क्या होगा? सुमति, सुमति, सुमति का विलोम क्या होगा? दुर्गति, कुमति, स्मृति, जागृति। तो सुमति का विलोम क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा कुमति। क्या होगा इसका सही उत्तर? कुमति। सुमति का कुमति। तो ये आप टिक लगा दीजिए। आपको एक दो तीन चार, अभी चार क्वेश्चन जो आया है उसमें से आपको चार क्वेश्चन याद रखने हैं, ठीक है। पंद्रहवां देखते हैं, सुमति का तो कुमति याद रखना है आपको। आलिंगन, आलिंगन ये भी कुछ नया दिख रहा है। आलिंगन का क्या विलोम होगा? ऑप्शन सुनिए, विरह, पीड़ा, व्यथा, दुख। तो इसका सही उत्तर है आलिंगन का विरह। इसका सही उत्तर हो जाएगा विरह। तो विरह इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए सोलहवां नंबर देखते हैं इसका। सोलहवां देखते हैं, अंबर का विपरीतार्थक शब्द क्या है? अंबर, अंबर का विलोम क्या होगा? ऑप्शन क्या दे सकते हैं इसका? अवनी, पृथ्वी, धरा, धरती। तो इसका सही उत्तर क्या लग रहा है? अंबर का होता है अवनी। ये भी याद रख लीजिए कि अंबर का होता है अवनी, अंबर का होता है अवनी, ठीक है। सत्रहवां देखते हैं, सत्रहवां, हास्य का विलोम क्या होगा? रोना, अश्रु, रुदन, रुलाई। तो रोना का क्या होगा? हंसना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, सॉरी, हास्य का विलोम क्या होगा? अगर पूछा जाए आपसे क्या हास्य क्या विलोम क्या होगा, तो रोना, अश्रु, रुदन, रुलाई। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हास्य का होता है रुदन। क्या होता है? रुदन। ये भी याद रखिए, हास्य का होता है रुदन, ये याद रखना है। अठारहवां नंबर देखते हैं, नया का विलोम क्या होगा? नया, तो इसका आसानी से आप क्या लगा दीजिएगा? पुराना। ऑप्शन सुनिए, पुराना, प्राचीन, गंदा, फटा। तो पुराना तो सही उत्तर है, तीन और ऑप्शन इसमें दिया जाए तो प्राचीन का हो जाएगा आधुनिक, गंदा का साफ, फटा का जो फटा हुआ कपड़ा है वो सिया, सिया हुआ कपड़ा है, ठीक है। उन्नीस नंबर देखते हैं, देखिए उन्नीस नंबर देखते हैं, जन्म का विलोम क्या होगा? अगर पूछा क्या जन्म, जन्म का विलोम आपको बताना है, तो जन्म का मृत्यु तो होगा ही। इसमें ऑप्शन सुन लेते हैं, मृत्यु, मौत, मरण, विदा। तो मृत्यु तो होगा, जन्म का मृत्यु, जन्म का मृत्यु होगा, ठीक है, मौत नहीं होगा, मरण भी नहीं होगा। देखिए उसी के अनुरूप इसी के जैसा दिखाई देगा आपको ऑप्शन में, लेकिन आपको जो याद करना ये सबको स्क्रीनशॉट लेकर इसको याद कर लीजिए, ठीक है। बीसवां नंबर देखते हैं, आय। आय का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो आय का होगा व्यय। क्या होगा? व्यय। ऑप्शन सुनिए, खर्च, व्यय, खुदरा, वेतन। तो सही उत्तर हो जाएगा व्यय, ठीक है। और भी देखते हैं इसी में इक्कीस नंबर देखते हैं, खारा का विलोम क्या होगा? खारा। अगर पूछा खारा तो खारा ऑप्शन सुन लीजिए, चीनी, मधुर, मीठा, मिष्ठान। तो इसका सही उत्तर हो जाए खारा का होता है मधुर, खारा का होता है मधुर, मधुर इसका सही उत्तर है। ये भी याद कर लीजिए, ठीक है, जो नया नया आ रहा है उसको। चोर का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? चोर। तो चोर का क्या होगा? ऑप्शन सुन लीजिए, कपटी, सामान चुराने वाला, चोरी चुराने वाला, सॉरी चोरी करने वाला या साधु। तो चोर का क्या होता है? साधु होता है। चोर का साधु, vilom Shabd है ना, उसी का ठीक उल्टा। लाभ का क्या होगा? तो आप इसको आसानी से लगा दीजिएगा, लाभ का हानि होता है। अब ऑप्शन देखिए क्या क्या दे सकता है। लाभ का होगा इज्जत कमाना, पैसा कमाना, हानि, इनमें से कोई नहीं। तो ये चार ऑप्शन आपसे दिए जाएंगे तो हम हानि को लगाएंगे, ठीक है। चौबीस नंबर देखते हैं, आशा का क्या विलोम होगा? अगर आपसे पूछा क्या आशा, आशा का विलोम क्या होगा? तो आशा का आसानी से क्या लगाएंगे? निराशा। आशा का लगाएंगे निराशा। ऑप्शन सुन लीजिए, निराशा, मंगल, उम्मीद, इनमें से कोई नहीं। तो ऐसा ऑप्शन अगर चार ऑप्शन दिया जाए तो निराशा को लगाएंगे। पच्चीस नंबर देखते हैं, पुरस्कार। तो पुरस्कार का क्या होगा? इसको आप ऑप्शन चार ऑप्शन सुन लेते हैं, उसके बाद इसका लगाते हैं। पारिश्रमिक, दंड, अपमान, सम्मान। पारिश्रमिक, दंड, अपमान, सम्मान। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? पुरस्कार का होता है दंड, ठीक है। छब्बीस नंबर देखते हैं, उन्नति। अगर पूछे कि उन्नति का विलोम क्या होगा, उन्नति, तो उन्नति का विलोम आपको बताना है। प्रगति, ऊपर, चाल, अवनति। तो उन्नति का होता है अवनति, अवनति, उन्नति का अवनति। आगे देखते हैं, सत्ताईसवां नंबर देखते हैं, बाढ़ का क्या होगा? तो बाढ़ का सूखा होगा। इसका तो आसानी से बढ़ा दे, बता देगा कोई, बाढ़ का सूखा, ठीक है। पुरस्कार का दंड, ठीक है, ये भी याद कर लेना है आपको। सभ्य का क्या होगा? तो सभ्य का आसानी से कोई बता देगा, सभ्य का क्या होगा? सभ्य का असभ्य होगा। क्या होगा? असभ्य। इस सभ्य का असभ्य, ये य है, ठीक है, असभ्य।
और भी देखते हैं उनतीस नंबर, दोष का विलोम क्या होगा? दोष, वह व्यक्ति दोष है, दोषी है, तो दोष का क्या ऑप्शन देखते हैं, गलती, दूषित, तमीज, गुण। तो सही उत्तर है गुण। दोष का क्या होगा? गुण। तीस नंबर देखते हैं, निश्चय का विलोम क्या होगा? निश्चय, अगर आपसे पूछा जाए निश्चय, निश्चय का क्या होगा? वृत्ति, अवसर, अकस्मात, अनिश्चय। तो निश्चय का होगा अनिश्चय, अनिश्चय, ये हो जाएगा अनिश्चय। ये च है और ये य है, ठीक है। इकतीस नंबर देखते हैं, ग्रहण का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो ग्रहण का क्या होगा? ग्रहण करने योग्य, छोड़ना, पाना या त्याग। तो जो ग्रहण है ये दूसरा ग्रहण है, ग्रहण मतलब कि स्वीकार करना, यहाँ पे ग्रहण को क्या होगा? त्याग, ठीक है। तो इसी के सेंस में मतलब लेना का देना होता है, पाना का छोड़ना होता है, लेकिन यहाँ पर ग्रहण है उसी के आधार पे त्याग होगा। तो इसमें से हमको एक अर्थ हम देखें जो आपको याद रखना है, दूसरा स्थावर का जंगम याद रखना है, तलवार का सायक याद रखना है, सायक, सुमति का कुमति, अंबर का अवनी, हासे का रुदन, खारा का मधुर। ये जो आपको आए हैं सात आए हैं लगभग, एक दो तीन चार पाँच छः सात, जो सात पकड़ाए हैं, इकतीस में से सात क्वेश्चन आपने नया देखे होंगे, औसतन स्टूडेंट ने इसमें नया क्वेश्चन देखे होंगे, इकतीस में से सात क्वेश्चन नया देखे होंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से रिवीजन करेंगे तो नया नया क्वेश्चन आएगा और आप आसानी से उसको रिमेंबर कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।